अगर कोई आदमी और बकरी बैठे हो तो आप क्या करते हैं? मतलब क्या उनको भी पकड़ के अरेस्ट करके <laughs> जेल में डाल देते? क्योंकि हमारे यहाँ तो आप, आपने ही बताया था ना सर, आपने भी बात हुई थी तो बकरी की तो।
अब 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 जाने दो।
जय हिंद दोस्तों, मेरे चैनल Modi Days में आपका स्वागत है। दोस्तों, इस वीडियो को लाइक, शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो दोस्तों, ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार है और इसके दो पार्ट हैं। पहले पार्ट में आरज़ू ने डॉक्टर इरशाद से एक बहुत ही फनी क्वेश्चन पूछा है बकरी के मामले पे, और ये फनी क्वेश्चन किस लिए है वो ये वीडियो देख के आपको पता चल जाएगा। और दूसरे पार्ट में पाकिस्तानी मीडिया बातचीत कर रहा है कैसे imran khan की तीसरी बीबी के पहले हस्बैंड ने एक इंटरव्यू दिया है जिसमें उसने यू टर्न मारा है और उसने कहा है कि imran khan ने उसकी फैमिली तोड़ दी और imran khan एक बहुत ही घटिया बंदा है और उसने बहुत ही घटिया हरकतें की है। और कुछ लोगों का कहना है कि पाकिस्तानी आर्मी के कहने पे imran khan की तीसरी वाइफ के पहले हस्बैंड ने ये इंटरव्यू दिया है imran khan के खिलाफ। तो pak media इस पे बातचीत कर रहा है। दोस्तों, ये वीडियो बहुत ही मज़ेदार है, तो इसे आप पूरा से देखिएगा। तो चलिए और इंतजार न करके वीडियो देखते हैं।
क्योंकि खबरें पहले आती थी कि यहाँ पे लड़का-लड़की अगर बैठे हैं या कुछ मिले तो उनको मारते हैं ये जमात इस्लामी वाले।
हम्म। सर आपको पूछना था, सर आपको कहना चाहिए था कि अगर कोई आदमी और बकरी बैठे हो तो आप क्या करते हैं?
तो ये
मतलब क्या उनको भी पकड़ के अरेस्ट करके <laughs> जेल में डाल देते? क्योंकि हमारे यहाँ तो आप, आपने ही बताया था ना सर, आपने भी बात हुई थी तो बकरी की तो उनसे पूछते कि क्या बकरी आदमी बैठे हो तो ठीक है, लड़का लड़की बैठे सही नहीं है।
अब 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 जाने दो, उसके बाद उसके बाद मेरी बड़ी ट्रोलिंग हुई है। हालाँकि हमने तो सच की बात की थी। तो अ, let's not talk about that. तो ये मौलवियों पे जो अपने इल्ज़ाम है वो काफ़ी है, बेचारी बकरियों को तो छोड़ो ना। तो ये हम्म, ए, हर जगह पे ये इल्ज़ाम है और पकड़े जाते हैं।
बिल्कुल सही, जी।
वो जो एक थे मौलाना, क्या नाम था, सैंडविच, जो बड़े मशहूर हुए थे अफगान जिहाद के दौरान, क्या नाम, समी, क्या नाम था उनका, समीउद समथिंग, नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर के, वो उनका कत्ल।
हम्म। हाँ। पता है सर, एक मौलाना विस्की भी थे ना सर, मौलाना कौसर नियाज़ी। लेकिन
तो जब तक pakistan की मोरालिटी को ये लोग डिफाइन करेंगे ना जिनका अपना किरदार कुछ है और हकीकत कुछ और है, और हमारे लीडर जो हैं वो विदाउट इलेक्ट इलेक्शन हुए बगैर लंबे चौड़े बयान दे देंगे एज प्राइम मिनिस्टर्स, तो उनकी वक़्त कोई नहीं है, उनकी कोई अ, वो क्रेडिबिलिटी नहीं है।
imran khan की तीसरी बीवी पीरनी फ़कीरनी का पहला शोहर ने इंटरव्यू दिया है और उसमें कहा है कि imran khan ने हमारी शादी की ज़िंदगी बर्बाद कर दी।
ऐसे पैसे पर लानत, ऐसी महंगी गाड़ियों पर लानत, इस तरह के बैंक बैलेंस पे लानत, इस तरह की ताकत पर लानत, इस तरह के इख्तियारात पर लानत। अल्लाह माफ़ करे जो बीवी जिसकी ये गवाही दे रहा है कि वो भाग के उसने वो की है, और इस तरह के ये दीन फरोशों पर लानत। ये आपको मीडिया में भी इनके सारे के सारे वो साथी, यानी ये वो लोग हैं जो यानी अपनी बात का आगाज़ करने से पहले दीन को बेचते हैं। कैसे बेचते हैं? एक तो ये हुलिये बनाते हैं, दीनी लोगों जैसे हुलिये बनाते हैं, मजहबी लिबास पहनते हैं। दूसरा, ये अपनी गुफ्तगू का आगाज़ करेंगे किसी कुरानी आयात से करेंगे, बिस्मिल्लाह पढ़ के करेंगे। बा एक न्यूज़ एंकर तो बाकायदा अपने शो के शुरू में दुरूद पढ़ता है पूरा, यानी इस तरह से जैसे वो चीन में तबलीग करने आया हुआ है, पूरा दरूद पढ़ता है, उसके बाद अपनी बात का। इसकी वजह क्या होती है? वजह ये होती है कि आम लोगों को ये बताया जाए कि चूंकि मैं एक दीनी मजहबी आदमी हूँ, लिहाजा मैं अपनी बात का आगाज़ कुरानी आयात से करता हूँ, बिस्मिल्लाह पढ़ के करता हूँ, दरूद पढ़ के करता हूँ, ताकि सुनने वाले लोग जो हैं वो इसको एक दीनी आदमी समझ के इसके झूठ पर एतबार करें। फिर ये झूठी गवाही देते हैं। और उसके बाद जो मॉडर्न आप कहिए, जो रिसेंट हिस्ट्री है, उसमें imran khan और बुशरा ने और ये khawar maneka जैसे लोगों ने, तारिक जमील जैसे लोगों ने इसको अपने बामे अरूज पर पहुंचा दिया। ये वो रवैया है जो मैं बार बार जिसकी गुजारिश मैं करता हूँ, निशानदही करता हूँ कि ये इस तरह का रवैया है कि आप किसी की नाजायज़, यानी किसी यतीमों के, किसी मस्कीन के, किसी मासूम की ज़मीन पर कब्जा करके आप बज़ाहिर एक आप कहिए कि उसके ऊपर आप आयतें लिखवा दें और कहें कि जनाब ये तो मैंने को बड़ा नेक काम किया है। ये इतना घटिया काम है कि तुम दावा ये कर रहे हो, जैसे मैंने बताया ना, न्यूज़ एंकर जो इनके सपोर्टर रहे हुए हैं वो कैसे कुरानी आयत पढ़ के अपना शो शुरू करते हैं, व्लॉग शुरू करते हैं, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम कह के करते हैं, और उसके बाद दरूद पढ़ते हैं पूरा पूरा टीवी के शोज में, करंट अफेयर का शो है, पूरा दरूद पढ़ रहा है ऐसे आंखें बंद करके यूं करके, जैसे बहुत ही मस्त होके, यानी वो अल्लाह का बंदा है जी, अल्लाह का बंदा है, ये झूठ, और सबसे बड़ा चोर है वो।
इनको रियासत मदीना का नाम नहीं लेना चाहिए जिस तरह की इनकी बीवी के साबिक शौहर ने इन पे इल्ज़ामात लगाए हैं। आप कैसे देखते हैं?
क्योंकि khawar maneka साहब ने कहा है कि आठ जो डीपीओ चेंज हुए थे वो मेरे बच्चे करवाते रहे हैं विद गुजर साहब से और फराह गोगी से, पुलिस का प्रोटोकॉल लेते रहे हैं मानिका साहब। यहाँ एक बात बड़ी जरूरी बताना चाहूंगा कि मानिका साहब को pakistan में मशहूर अच्छे करैक्टर के इंसान नहीं समझे जाते। और फिर उन्होंने इस इसके बाद जो मेरा एक जाती राय है कि लानत है इस पैसे पे कि जिस पे अगर आप आपको अपनी करप्शन को छुपाने के लिए अब आप अपनी सारी लॉन्ड्री आपने पूरे कौम के सामने रख दी है, और किसकी खातर? पैसों की खातर। जो कर रहे थे वो भी पैसों की खातर।
और दूसरा, मैं imran khan साहब के बारे में, उनकी रिप्यूट खराब नहीं होगी। उसकी वजह यह है कि खान साहब भी कोई बाकिरदार आदमी जो है मशहूर नहीं है। वो प्ले बॉय थे, दुनिया के ऑलमोस्ट हर कॉन्टिनेंट पे उनका कोई बच्चा मौजूद है बगैर शादी के। एक बच्ची उनकी बी, बीवी के पास बैठी है लंदन में, जिसको उन्होंने डिक्लेयर ही नहीं किया आज तक, जिसको आज तक जिसके सर पे हाथ नहीं रखा इन्होंने। आ, किस खूबसूरती के साथ नए pakistan को अबैंडन करके रियासत मदीना और तस्बीह और अमर बिन मारूफ के पास चले गए। वो अंदर बैठ के नेटफ्लिक्स देख रहे हैं, बाहर कौम कह रही है कि अंदर तफसीर, कुरान की तफसीर पढ़ रहे हैं। तो क्या एक ड्रामा है।
चलिए दोस्तों इस वीडियो पे बात करते हैं। तो आरज़ू का क्वेश्चन फनी था, इसलिए मैंने सोचा कि आप लोगों को भी ये सुनना चाहिए और मैं स्टीरियोटाइप नहीं करना चाहता, पर ये क्वेश्चन आरज़ू का फनी था और पहले भी आरज़ू ने ये क्वेश्चन किया था और इसका वीडियो भी वायरल हुआ था, तो मुझे लगा कि आप इसका सेकंड पार्ट भी देखना चाहेंगे, तो इसलिए मैंने यहाँ पे इस पोर्शन को रखा। और जहाँ तक ये चीज़ है कि imran khan की तीसरी वाइफ के पहले हस्बैंड ने imran khan के खिलाफ बयान दिया है, तो इससे कोई फ़र्क पड़ता नहीं, क्योंकि imran khan को जो लोग समर्थन करते हैं उन्हें इन बयानों से कोई फ़र्क पड़ता है नहीं, क्योंकि उन्हें लगता है कि पाकिस्तानी आर्मी ने दबाव डाल के इन लोगों से ये बयान दिलवाया है। और इसमें कुछ सच्चाई भी है, क्योंकि पाकिस्तानी आर्मी अब imran khan के खिलाफ हो गई है आसिम मुनीर के आने के बाद, और वही लोगों पे दबाव डाल के ज़बरदस्ती इंटरव्यू दिलवा रही है। तो ऐसा नहीं कि imran khan के समर्थक इस मामले पे गलत है, पर ऐसा भी नहीं है कि ये लोग जो बयान दे रहे हैं इसमें कोई झूठ है। तो इस मामले में दोनों साइड ही गलत है, दोनों साइड में से कोई भी सही नहीं है। तो ये मामला भी बहुत ही ज़्यादा कॉम्प्लेक्स है। और आखिर में मैं ये कहूँगा कि imran khan की तीसरी वाइफ के पहले हस्बैंड ने अभी जो यू टर्न मारा है, तो imran khan की सरकार जब थी तब imran khan के पीएम होने का बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा इस बंदे ने उठाया था। तो इस बंदे के अब ये सब कहने से कोई फ़ायदा नहीं है। और imran khan रिलीजन का गलत इस्तेमाल करता था, तो ये कोई नई चीज़ नहीं है, ये सबको पता है। और आप अगर मेरे चैनल को देखेंगे तो मैंने इस पे पहले भी बातचीत की है। तो imran khan रिलीजन को अपने पॉलिटिकल फ़ायदे के लिए इस्तेमाल करता था, इसमें कोई नई चीज़ नहीं है। तो चलिए देखते हैं कि फ्यूचर में क्या होता है। दोस्तों वीडियो देखने के लिए बहुत शुक्रिया और हमारे चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thank you very much.